शरद पूर्णिमा पर जरूर करें ये काम, हमेशा भरी रहेगी आपकी तिजोरी। सभी पूर्णिमा में शरद पूर्णिमा का विशेष स्थान होता है। आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को कोजागरी पूर्णिमा, रास पूर्णिमा या शरद पूर्णिमा कहा जाता है। शरद पूर्णिमा की रात्रि पर चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट होता है। अब वह अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण रहता है। इस रात्रि में चंद्रमा का ओस सबसे तेजवान और ऊर्जावान होता है। चंद्रमा की पूर्ण आभा अधिक अनुराग उत्पन्न करते हुए जड़ता में भी चेतनता का भाव उत्पन्न कर देती है। शरद पूर्णिमा को की गई पूजा अर्चना व्यक्ति के नीरस सूखे जीवन में भी प्रेम अनुराग का रस घोल देती है। आइए अब जानते हैं कौन से है वो उपाय जो शरद पूर्णिमा पर आपको जरूर करने चाहिए। एक, तंगी और कर्ज से मुक्ति का उपाय। धर्म और ज्योतिष की जानकारी बताते हैं कि पैसों की तंगी से परेशान लोग चंद्र ग्रहण के दिन एक ताला खरीद लें और उसे रात में चंद्रमा की रोशनी में रख दें। सुबह उस ताले को मंदिर में रख आएं। इस तरह के टोटके से कुछ ही दिन में आर्थिक तंगी दूर होगी और कर्ज से राहत मिलने लगेगी। दो, माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद पाने के लिए जीवन में कभी कोई परेशानी न हो और माता लक्ष्मी का हमेशा आशीर्वाद बना रहे, इसके लिए चांदी का एक टुकड़ा दूध और गंगाजल में मिलाकर चंद्र ग्रहण के समय चंद्रमा की छाया में रख दें। ग्रहण जब खत्म हो जाए तब उसे अगले दिन इस टुकड़े को उठा लाएं और तिजोरी में रख दें। मान्यता है कि ऐसा करने से जीवन में कभी धन की समस्या नहीं होती और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद हमेशा बना रहता है। तीन, सुख समृद्धि में बढ़ोतरी के लिए अगर आप अपने घर की सुख समृद्धि में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो शरद पूर्णिमा के दिन भगवान श्री विष्णु की पूजा में एक लोटा जल भरकर रखें और उस लोटे में थोड़े से चावल डालें। साथ ही लोटे की गर्दन पर एक कलावा या मौली बांधें। फिर उस पर रोली चावल का तिलक लगाएं और धूप दीप आदि से भगवान की पूजा करें। जल से भरे उस लोटे को पूजा के बाद भी वहीं रखा रहने दें और शाम को चंद्रोदय होने पर उस जल से चंद्रमा को अर्घ्य दें। चार, कारोबार में लाभ के लिए शरद पूर्णिमा के दिन गोमती चक्र की विधि विधान से पूजा करें। साथ ही गोमती चक्र को हाथ में रखकर मां काली के मंत्र का चौवन बार जाप करें। बाद में गोमती चक्र को एक डिब्बे में बंद करके अपने कार्यस्थल पर रख लें। इससे कुछ ही दिन में लाभ मिलने लगेगा। पाँच, उत्तम स्वास्थ्य के लिए इस रात चंद्रमा की किरणों से अमृत तत्व बरसता है। शरद पूर्णिमा की शीतल चांदनी में खीर रखने का विधान है। खीर में मिश्रित दूध, चीनी और चावल के कारक भी चंद्रमा ही है, अतः इनमें चंद्रमा का प्रभाव सर्वाधिक रहता है। तीन चार घंटे तक खीर पर जब चंद्रमा की किरणें पड़ती है तो यही खीर अमृत तुल्य हो जाती है, जिसको प्रसाद रूप में ग्रहण करने से व्यक्ति वर्ष भर निरोगी रहता है।
छह, ऊर्जा के लिए किरणों का सेवन। शास्त्रों के अनुसार लंकाधिपति रावण शरद पूर्णिमा की रात किरणों को दर्पण के माध्यम से अपनी नाभि पर ग्रहण करता था। मान्यता है कि इस प्रक्रिया से उसे पुनर्यौवन शक्ति प्राप्त होती थी। प्रत्येक व्यक्ति को इस रात कम से कम 30 मिनट तक चंद्रमा की शीतल चांदनी में बैठना चाहिए। चांदनी रात में मध्यरात्रि के समय घूमने वाले व्यक्ति को ऊर्जा प्राप्त होती है, जिससे स्वास्थ्य अच्छा रहता है। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।